अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग। आप सबका मेरे चैनल पे वापस से स्वागत है। तो ये है गोल्ड का चार्ट। गोल्ड तकरीबन तेईस सौ तिहत्तर डॉलर के आसपास चल रहा है। कल गोल्ड प्राइसेस क्रैश हुए। गोल्ड प्राइसेस क्रैश हुए कल तकरीबन चौबीस सौ छब्बीस डॉलर से लेके चौबीस सौ सत्तर डॉलर तक के आसपास आ गया था। कल मैंने आपको बताया भी था <laughs> कि अगर कुछ लेवल्स टूटे तो ब्लड देखने को मिलेगा, और आप देख सकते हो लाल लाल ब्लड देखने को मिला। वैसे कल सेलिंग दिया था मैंने अपने पेड सिग्नल के सब्सक्राइबर्स को। दो सिग्नल आए थे कल गोल्ड के अंदर। पहला सेलिंग हमारा आया चौबीस सौ दस डॉलर पचास सेंट पे, ऑलमोस्ट यहाँ पे सेलिंग आ गया था। ये, ये इस पॉइंट पे कल हमारा पहला सेलिंग आया। हमारा स्टॉप लॉस था तेरह डॉलर पचास सेंट का, जो लग गया था। उसके बाद दूसरा सेलिंग आया, यानी कि यहाँ पे माइनस तीन डॉलर हो गया था हमारा कल का अकाउंट, माइनस तीन डॉलर। उसके बाद दूसरा सेलिंग आया तेईस सौ सत्तासी पचास, यानी कि ऑलमोस्ट यहाँ पे टारगेट था हमारा तेईस सौ तिहत्तर डॉलर का, तो ऑलमोस्ट यहाँ पे हमने बुक किया है। तो इसमें आए हमारे चौदह डॉलर पंद्रह सेंट, पचास सेंट माफ़ कीजिएगा। तो कल नेट हमारा ग्यारह साढ़े ग्यारह डॉलर का काम हुआ। बट ये जो एक हमारा स्टॉप लॉस लगा था ये वाला, ये अगर नहीं लगता तो हमें थोड़ा सा बेटर लगता। कल ये वाला स्टॉप लगने के बाद इतना ज़बरदस्त क्रैक आया, ये यहीं पे प्रॉबेबली हम बुक कर लेते अगर स्टॉप लॉस नहीं लगता तो, और हमें ये वाले दूसरे सिग्नल की ज़रूरत भी नहीं पड़ती। बट मार्केट ने कहा कि नो, आसान पैसा नहीं देगी मार्केट, तो इसलिए ये वाला सेकेंडरी हमें ट्रेड सेकेंडरी एंट्री करनी पड़ी। That was secondary entry. हमेशा मेरे सिग्नल में दो एंट्रीज होती हैं, एक प्राइमरी और एक सेकेंडरी। तो ये कल हमने सेकेंडरी एंट्री करी और फिर हमें प्रॉफिट हुआ। मैं वैसे सेकेंडरी एंट्री बिल्कुल प्रेफर नहीं करता हूँ, बट कल we had no choice because इतने बड़े क्रैक में, और वो भी क्रैक हमें पता था कि यहाँ से क्रैक आएगा। इनफैक्ट कल बताया भी था मैंने आपको कि वीडियो में there will be blood if those level breaks. लेकिन जिस तरीके से इस पूरा एक कैंडल बना, इस कैंडल ने पूरा का पूरा गेम ख़राब कर दिया। चौबीस सौ ग्यारह डॉलर से लेके तेईस सौ बयासी, यानी तकरीबन तीस डॉलर की ये कैंडल थी। एक ही घंटे में तीस डॉलर क्रैश हो गया, तो जिसकी वजह से पूरे कैलकुलेशन बहुत ही डिफरेंट तरीके से हमें कल ट्रेड करना पड़ा। बहुत डिफरेंट तरीका था कल जिस तरीके से हमने ट्रेड किया, स्पेशली गोल्ड में।
तो कल ये था, कल गोल्ड का पूरा सीन जो मैंने भी आपको बताया। तो आज का रेजिस्टेंस सपोर्ट गोल्ड का देख लेते हैं। आज का गोल्ड का सपोर्ट है तेईस सौ अट्ठावन डॉलर का, रेजिस्टेंस है आज का तेईस सौ बयानवे डॉलर का। ट्रेंड इसका वीक कल हो गया था। इनफैक्ट कल मैंने आपको मार-, Market Commentary में भी बता दिया था कि ट्रेंड वीक हो चुका है। Market Commentary और paid signals की जानकारी के लिए मेरी वेबसाइट पे जा सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। मेरी टीम का व्हाट्सएप नंबर भी डिस्क्रिप्शन में है, आप उन्हें व्हाट्सएप पे टेक्स्ट कर सकते हैं। वैसे आज यूरोप के, अ, मैन्युफैक्चरिंग और सर्विसेज नंबर्स हैं, यूएस का अनएम्प्लॉयमेंट क्लेम्स है और यूएस के भी मैन्युफैक्चरिंग और सर्विसेज नंबर हैं शाम को, ख्याल रखिएगा। यह है सिल्वर। सिल्वर में कल एक सिंपल सा ट्रेड था, बहुत सीधा सा ट्रेड था। सिंपल में एक सिंपल सी सेलिंग थी, सिंपल सा हमारा सिग्नल का टारगेट आ गया था। सिंपल सा सिग्नल था कल हमारे सिल्वर का। इकतीस सौ चौदह पे हमने सेलिंग किया था, यानी कि यहाँ पे हमारी कल सिल्वर में सेलिंग हुई थी इकतीस सौ चौदह के आसपास, यानी कि इस कैंडल के आसपास हमारी कल सेलिंग हो चुकी थी। तीस चौरासी का टारगेट था, यानी कि ऑलमोस्ट यहाँ पे हमारे प्रॉफिट बुक हो गया। तो कल सिल्वर का एक बिल्कुल ही स्ट्रेट फॉरवर्ड ट्रेड था, नथिंग कॉम्प्लिकेटेड अनलाइक गोल्ड। आज का सिल्वर का सपोर्ट है तीस डॉलर बीस सेंट का, रेजिस्टेंस है आज का तीस डॉलर बयानवे सेंट का। ट्रेंड इसका भी वीक है, दोनों का ट्रेंड वीक जोन में बरकरार है, तो रखिएगा ख्याल। चलते हैं अब क्रूड ऑयल की तरफ। सतहत्तर डॉलर के आसपास क्रूड ऑयल चल रहा है। कल क्रूड ऑयल ने सतहत्तर डॉलर की नीचे की क्लोजिंग ऑलमोस्ट दे दी है। तो ये मैं आपको क्यों कह रहा हूँ, ये मैं इसलिए कह रहा हूँ बिकॉज अगर आपने वीकली एनालिसिस में क्रूड ऑयल का लेवल नहीं देखा है तो एक बार ज़रूर देखिएगा। सतहत्तर डॉलर के आसपास चल रहा है अभी। रेजिस्टेंस सपोर्ट देखते हैं। सपोर्ट है आज का पचहत्तर डॉलर अस्सी सेंट, रेजिस्टेंस है आज का अठहत्तर बीस का। ट्रेंड इसका भी वीक बना हुआ है। तीनों मेजर कमोडिटीज़ जो हैं वो आज वीक जोन के अंदर हैं, तो रखिएगा ख्याल। चलते हैं अब यूरो की तरफ। कल यूरो में भी सेल था हमारा, आठ सौ तीस के आसपास का टारगेट था, वो भी आ गया था यूरो में हमारा टारगेट। अभी आठ सौ सत्ताईस के आसपास चल रहा है। रेजिस्टेंस सपोर्ट देखते हैं।
790 आज का सपोर्ट है, 850 आज का रेजिस्टेंस है और ट्रेंड जो है इसका वीक बरकरार है। पूरा मार्केट वीक जोन में खड़ा हुआ है। ब्रिटिश पाउंड पे आ जाते हैं। यह है ब्रिटिश पाउंड, पॉजिटिव जोन में है ये। कब तक? जब तक 2700 ब्रीच नहीं होता। 2700 इसका सपोर्ट है आज का, रेजिस्टेंस है आज का 2770 का। इंटरेस्टिंगली इसका अभी भी ट्रेंड पॉजिटिव बना हुआ है। अगर इसका सपोर्ट टूटा आज का तो बिल्कुल इसको वीक जोन में जाने की संभावना है। चलते हैं अब क्रिप्टोज की तरफ। सबसे पहले आएंगे बिटकॉइन पे। कल के लेवल्स आपको स्क्रीन पे दिख रहे हैं, levels will be change now. आज का सपोर्ट है अड़सठ हज़ार आठ सौ डॉलर का, माफ़ कीजिएगा अड़सठ हज़ार छः सौ डॉलर का। रेजिस्टेंस है आज का सत्तर हज़ार नौ सौ डॉलर का। ट्रेंड इसका फ्लैट बना हुआ है, बट हाँ अड़सठ हज़ार छः सौ ब्रेक हुआ और उसके नीचे सस्टेन हुआ तो फिर एक्सपेक्ट कीजिएगा वीक जोन में जा सकता है। एथेरियम पे आते हैं। रेजिस्टेंस इसका सेम ही रहेगा, सपोर्ट में चेंज आएगा। सपोर्ट है इसका 3480 का। ट्रेंड इसका फ्लैट हो चुका है। मेजर फ्रेश बाइंग अब 3820 के ऊपर ही आएगी। बाकी paid signals और Market Commentary की जानकारी मेरी वेबसाइट पे अवेलेबल है, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। टीम का व्हाट्सएप नंबर भी डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक शेयर कमेंट कर दीजिएगा। चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अब मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।